नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. जैसे कि दोस्तों अपने क्वार्टर थ्री की रिजल्ट सीरीज चल रही है, उसके अंदर hilton metal forging limited का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट अभी आया थोड़ी देर पहले दस बजे के आसपास पूरा अपडेट मिला हमारे को। तो अभी रात के ग्यारह बज रहा, मार्केट ऑफ है। जब मार्केट अगर ओपन होगा तो फिर से इसमें अपर सर्किट लगता हुआ नजर आएगा शेयर के अंदर, क्योंकि जिस तरह से इसकी अर्निंग देखने को मिल रही है तो मेरे को लगता है अब यहाँ से तेज़ी इसमें बरकरार रहने वाली है। अब चालीस से पचास रुपये लेवल आपको ईजी दिख जाएंगे। चलिए बात करते हैं Hilton metal hilton metal forging limited के बारे में। तो बेसिकली कंपनी क्या है, मेटल के प्रोडक्शन के कम पर काम करती है, इस तरह के मेटल्स के प्रोडक्ट बनाती है। आप देख सकते हैं स्टील के मेटल पे, स्टील अलावा के इस तरह के, ये इस तरह के प्रोडक्शन का कंपनी का काम है, ठीक है ना। गैस्टिक्स, गैस किट्स हो गया, एयर पाइप्स हो गए, इस तरह के प्रोडक्शन का कंपनी का काम है। ये मोटा मोटा आपको समझ आ रहा है ना। एक्सप्लेन तो ज़्यादा मैं कर नहीं पाऊंगा क्योंकि इतना डीपली मुझे नहीं पता इसके बारे में, बट ये है कि आपको पिक्चर वाइज भी समझ आ सकता है किस प्रोडक्शन के अंदर है। स्टील और आयरन के प्रोडक्शन के इस तरह के प्रोडक्ट बनते हैं और जिस तरह के जो यूज़ होते हैं, कटर्स जिस तरह ये होते हैं, तो गियर, गियर व्हील्स होते हैं, इस तरह के लोग काम करते हैं। तो बेसिकली स्टेनलेस स्टील का प्लैगिंग भी करते हैं ये लोग, इस तरह के प्रोडक्शन का काम ये लोग करते हैं। मोटा मोटा आपको समझ आ गया। अब चलते हैं इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा है hilton metal forging limited का। तो देखिए रिजल्ट आज ही के दिन आया इक्कीस जनवरी, और अपडेट इनकी फाइनलाइज कब निकल के आया इनका देखिए साढ़े पाँच बजे से मीटिंग कंडक्ट हुई थी, आउटकम निकल के आया नौ बज के चालीस मिनट पे, यानी कि अभी ग्यारह बजे इनकी अपडेशन पूरी निकल के आई है हमारे पास। तो देखिए इनकी जो अर्निंग है वो लैक्स के अंदर है। कंपनी ने किसी भी तरह का कोई डिविडेंड डील तो दी नहीं है, कोई अपडेशन इसके अंदर है नहीं जो आपको इन्फॉर्म किया जाए। तो चलिए चलते हैं इसका क्वार्टर अर्निंग के बारे में, देखते हैं कैसी अर्निंग रही इसकी। तो देखिए इसकी क्वार्टर थ्री की अर्निंग आई है लैक्स के अंदर, ये देख सकते हैं आप। तो टोटल इनकी इनकम आई है दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह लाख की, दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह लाख की लास्ट क्वार्टर में थी एक हज़ार सात सौ सतासी लाख की, और लास्ट ईयर थी दो हज़ार तीन सौ बत्तीस लाख की। तो आप देखेंगे ईयर ईयर वाई भी सेल में इजाफा है, क्वार्टर क्वार्टर वाई भी सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है हमारे को। कैसे? क्योंकि देखिए लास्ट लास्ट ईयर सेल थी दो हज़ार तीन सौ बत्तीस, तो वो बढ़ के हुई है दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह, और लास्ट क्वार्टर थी एक हज़ार सात सौ सतासी और बढ़ के हुई है दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह। तो year year wise quarter quarter wise sale में अच्छा खासा इजाफा देखने को मिल रहा है। अब देखिए इसके अंदर और क्या है। अब इनके टोटल एक्सपेंस की बात करेंगे, इस क्वार्टर में इनका एक्सपेंस हुआ दो हज़ार तीन सौ नौ लाख का, last year quarter last quarter में एक्सपेंस था दो हज़ार एक सौ एक का, और लास्ट ईयर था तीन हज़ार चार सौ पैंसठ। तो एक्सपेंस में कमी देखने को मिली हमें, year year by quarter quarter by growth देखने को मिली है। देखिए ऑपरेशन प्रॉफिट देखेंगे इस क्वार्टर में इनका ऑपरेशन प्रॉफिट है दो सौ पाँच पॉजिटिव में है। लास्ट क्वार्टर में एक्सपेंस, लास्ट क्वार्टर में इनका प्रॉफिट गया था माइनस में, ये देख सकते हैं आप, क्योंकि लास्ट क्वार्टर में इनके एक्सपेंस बढ़ गए थे, सेल से ज़्यादा इनके एक्सपेंस थे। लास्ट ईयर भी सेल से ज़्यादा इनके एक्सपेंस थे। तो देखिए लास्ट क्वार्टर में इनका प्रॉफिट आया था माइनस में 313 लाख का और लास्ट ईयर एक्सपेंस था और यानी प्रॉफिट आया था इनको माइनस में 1132 लाख का। ये देख सकते हैं कंपनी माइनस में चली गई थी ईयर लास्ट ईयर और लास्ट क्वार्टर में। तो इस क्वार्टर में कंपनी ने प्रॉफिट अर्न किया, कंपनी ने अपना कर्जा कम किया। अब देखिए ऑपरेशन प्रॉफिट आया, नेट प्रॉफिट जो इनका निकल के आया इस क्वार्टर में, तो इस क्वार्टर में इनको नेट प्रॉफिट आया 217 लाख का और ला, और लास्ट क्वार्टर में नेट प्रॉफिट था तीन सौ माइनस में तीन सौ माइनस में तीन सौ तिहत्तर था और लास्ट ईयर प्रॉफिट था, नेट प्रॉफिट था टोटल तीन सौ आठ सौ अड़तीस। तो देखेंगे आप लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर से प्रॉफिट में कंपनी माइनस में था, इनका रेवेन्यू प्रॉफिट तो बढ़ के पॉजिटिव में आया, तो ये अच्छा इंडिकेशन है। सेल में अच्छा खासा इजाफा देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर वाइज और ईयर ईयर वाइज। और देखिए कंपनी घाटे से मुनाफे में आई, ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है। तो सबसे अच्छा इंडिकेशन यही होता है हमारे को कि किसी भी हमारे रिजल्ट के अंदर हमारी बेनिफिट होना चाहिए। और मेन क्या है, घाटे से कंपनी मुनाफे में आ रही है, बहुत बड़ी बात है। इस वजह से इस कंपनी के शेयर के अंदर मंडे के दिन से आपको अपर सर्किट देखने को मिलेगा, क्योंकि लास्ट क्वार्टर में कंपनी घाटे में गई थी और ईयर ईयर वाई भी कंपनी घाटे में थी, तो अब पॉजिटिव में देखने को मिला, इस वजह से इसमें तेज़ी देखने को मिलेगी। अब देखते हैं इसकी अर्निंग पर शेयर कितना रहा है। देखिए टोटल अर्निंग पर शेयर इसका यहाँ पे पूरा अपडेशन नहीं दिया इन लोगों ने ढंग से, तो चलिए हम चलते हैं। तो अभी थोड़ी देर मैं अर्निंग पर शेयर की बात करूँगा। तो देखिए इनका जो अर्निंग पर शेयर था इस क्वार्टर में आया 1.74 पॉजिटिव में, लास्ट क्वार्टर में माइनस में 3 था और लास्ट ईयर माइनस में 6 था। तो देखिए माइनस से पॉजिटिव में आया, बहुत अच्छा इंडिकेशन है कि जो इसका अर्निंग पर शेयर था, ईपीएस था, लास्ट ईयर माइनस में 6 था और इस ईयर इस ईयर पॉजिटिव में 1.74 है और लास्ट क्वार्टर माइनस में 3 था, वो पॉजिटिव में 1.74 है। तो देखिए मोटा मोटा कहानी है कि इसका जो Quarter3 का रिजल्ट है बहुत अल्टीमेट देखने को मिला। इनकी सेल में इजाफा के साथ साथ कंपनी कंपनी घाटे से प्रॉफिट में आई है, यानी मुनाफे में आई है। पिछले क्वार्टर में कंपनी घाटे में थी और लास्ट ईयर भी घाटे में थी, तो अब इस कंपनी प्रॉफिट में आई है। अब तो यहाँ से कितनी तेज़ी बरकरार रहने वाली है उसके बारे में बात करने से पहले इसका मार्केट का समझते हैं। तो hilton metal metal forging limited आपको Nse Bse दोनों में मिलेगा। इसका मार्केट कैप है इकतीस करोड़ रुपये का।
आर ओ सी इसका माइनस में आठ अट्ठारह पॉइंट आठ परसेंट है। बुक वैल्यू चौंतीस रुपये की और रिटर्न ऑफ इक्विटी माइनस में सैंतीस परसेंट है। डिविडेंड कंपनी नहीं देती, फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की है। तो कंपनी का बुक ट्रेड के अकॉर्डिंग करा, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर पर रिजल्ट अच्छे दे रही है। और इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं हम इसमें। तो देखिए इस क्वार्टर में इसकी शेयर होल्डिंग प्रमोटर के लास्ट क्वार्टर में होल्डिंग थी इक्यावन पॉइंट पचपन, वो घट के हुई है उनचास पॉइंट पैंतीस। तो प्रमोटर ने होल्डिंग घटाई है और पब्लिक की होल्डिंग अब पचास पॉइंट छप्पन हो गई, पिछले क्वार्टर में फोर पॉइंट फोर्टी फाइव थी, अब बढ़ के पचास पॉइंट पैंसठ हो गई है। अब देखिए इसके अंदर और क्या इंडिकेशन है हमारे लिए। तो देखिए सबसे पहले हम चलते हैं इसका आज का ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा। आज ये चार परसेंट के सर्किट के साथ ये बंद हुआ आज के डेट में। तो आज ये ओपन होता है पच्चीस रुपये साठ पैसे पे, हाई मारा पच्चीस रुपये साठ पैसे का, लो मारा चौबीस रुपये चालीस पैसे का। ये देखिए करेक्ट करेक्शन होती गई है शेयर के अंदर। और फिफ्टी टू हाई है उनतीस सौ पंद्रह पैसे का, फिफ्टी टू लो है आठ रुपये पचासी पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने जीरो पॉइंट सत्तानवे पैसे परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। वन मंथ के अंदर चौबीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। सिक्स मंथ के अंदर एक सौ बीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। ईयर टू डेट के अंदर उन्नीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। कंपनी कब से दो हज़ार पाँच से। चलिए चलते हैं इसके चार्ट के अंदर। तो ये चार्ट के अंदर एक ये देखिए इसका चार्ट ओपन कर रखा है आपने। चार्ट के अंदर एक अलग से ही टेरिटरी के अंदर देखिए शेयर यानी कि नवंबर के मंथ के बाद से फिर इसमें सर्किट गिरा था, ये गिरने के बाद फिर करेक्शन हो गया, फिर अब ट्रेंडिंग तरफ आ चुका है और फिर से अब ट्रेंडिंग तरफ जाएगा यहाँ से। देखिए अगर आपके पास है तो ऐसा होल्ड रखिए, फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो आप कर लीजिए, जब भी इसमें गिरावट हो जब बाय करिए। बट अब तो इसमें अपर सर्किट लगेगा तो डेफिनेटली इसमें बाय करना मौका नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि जिस तरह से इसकी अर्निंग आई है बहुत अल्टीमेट देखने को मिली है। कंपनी घाटे से मुनाफे में आई है तो ये अर्निंग का बेनिफिट मिलने वाला है और शेयर यहाँ से अप ट्रेंडिंग जाने वाला है। तीस रुपये से पहले अब रुकने वाला नहीं है, ये अपना फिफ्टी टू हाई डेफिनेटली तोड़ेगा अभी। यहाँ से अपर सर्किट लगना लगना डेफिनेटली है। अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए और पैसे साथ बने रहिए। ये तीस रुपये पैंतीस रुपये से पहले इसमें करेक्शन देखने को नहीं मिलेगा आपको। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.